भारत में हम इसे ढोले कहते हैं। इन कुत्तों का स्वभाव पूरा जंगली है। बाघ और तेंदुए की तरह इनका भी करोड़ों वर्षों में विकास हुआ है। ये दास्तान है केनाई की, एक जंगली मादा कुत्ता जिसने हिम्मत दिखाई एक अलग राह चुनने की। अब ये तो जाहिर था कि माचा और उसका भाई बिगडा अपने झुंड की शिकार की काबिलियत पर अपना बड़ा गहरा प्रभाव छोड़ रहे थे। ये कम उम्र कुत्ते नए नए तरीकों से कई बड़े शिकार को मार रहे थे, जैसे कि ये सांभर हिरण। ये कुत्ते हिरण के सुरक्षा तंत्र की कमजोर कड़ी ढूंढते हैं। ये मां और बच्चे को अलग करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन अब हिरणों को उनकी ये रणनीति समझ में आ गई है, इसलिए अब इन कुत्तों को कामयाबी नहीं मिल रही। कुछ दिनों बाद मुझे एक बड़ी समस्या नजर आई। ये समस्या थी दो मादाओं की। केनाई और उसकी बेटी चूकी शिकार में जरा भी दिलचस्पी नहीं ले रही थी और इसकी एक वजह भी थी। आखिरकार कुत्तों ने हार मान ली और हिरण का बच्चा बच गया। इस झुंड की मुखिया मादा केनाई गर्भवती है। केनाई की बेटी चूकी भी मां बनने वाली है। ये देखकर मुझे हैरानी हो रही है। एशियाई कुत्ते, लेकिन केनाई अपनी बेटी को बर्दाश्त करती लग रही है। उसके पास कोई चारा नहीं है या ये उसकी कोई रणनीति है, मैं भी अभी नहीं जानता। ये झुंड तो अपने हाल ही में बढ़ाए साम्राज्य की गश्त लगा रहा है। इनके लिए बहुत जरूरी है कि ये अपने पूरे इलाके की घेराबंदी कर लें, जिसके लिए ये गंध के निशान छोड़ते हैं। अभी तो ये और भी जरूरी है क्योंकि जल्दी ही बच्चे इस दुनिया में आने वाले हैं। कुछ दिनों में ये अपने लिए उचित मांद भी चुन लेंगे। फिर ये अपनी मांद के आसपास ही सीमित रहेंगे। जैसे ही मादाएं बच्चे जन लेंगी, झुंड को अपने पूरे साम्राज्य में घूमने का वक्त मिलना बंद हो जाएगा।
मॉनसून की बारिश कम हो गई है। जल्द ही नदियों का पानी भी धीरे धीरे बहने लगेगा। इन जंगलों में जंगली कुत्तों का पीछा करना बहुत मुश्किल है और कई बार तो वो मुझे कई कई दिन तक नजर भी नहीं आते। अगली बार जब वो नजर आए तो देखा कि वो शिकार की दावत उड़ा रहे हैं। यह खतरों की वजह से बहुत चौकन्ने हैं और आज थोड़े घबराए से लग रहे हैं। तभी कुछ दूरी पर मुझे इनकी घबराहट की वजह भी नजर आ गई। इन्होंने शायद उस तेंदुए का शिकार चुराया है। तेंदुआ भी जानता है कि वो भले ही कद में बड़ा है, लेकिन अभी इनसे भिड़ना भारी पड़ सकता है। अभी भी शिकार में थोड़ा गोश्त बचा है, लेकिन कुत्तों का पेट भर चुका है। अब ये आराम करेंगे। जैसे ही कुत्ते दूर गए, तेंदुए को बची खुची जूठन हथियाने का मौका मिल गया। हालांकि खतरा तो है, पर कोशिश करने में क्या हर्ज है। कुत्तों ने बड़ी तेजी से बेझिझक तेंदुए पर हमला बोल दिया। तेंदुए ने भी फुर्ती दिखाई और अपना बचा खुचा शिकार ले भागा। तेंदुए ने लाश पेड़ पर पहुंचा दी है और अब वो तब तक नीचे नहीं आएगा जब तक कुत्ते यहां हैं। हर मांसाहारी जीव मौका मिलने पर मुर्दाखोरी करता है। अगर किसी को दूसरे का शिकार लेकर भागने का मौका मिलता है तो वो उससे चूकता नहीं है। लेकिन मुझे ये देखकर हैरानी हुई कि झुंड में दो मादाओं के गर्भवती होने के बावजूद इन्होंने इतना बड़ा खतरा उठाया। कहना है कि हिम्मत का तो मैं कायल हो गया हूं।
आखिरकार झुंड की दिलचस्पी खत्म हो गई और वो रात भर के लिए आराम करने चल पड़ा। अब धीरे धीरे मॉनसून की बरसात की जगह सर्दियां लेने लगी हैं। जंगल का कुछ हिस्सा तो अभी भी हरा भरा है, लेकिन कुछ हिस्सा सूखने लगा है। केनाई का झुंड अभी भी बहुत दूर दूर तक घूम रहा है। अब इनका पीछा करना और मुश्किल हो गया है। अब इसे न सिर्फ केनाई के इलाके की गश्त लगानी है, बल्कि उसके नए साथी माचा के इलाके की भी गश्त लगानी है, जो इन्हें विरासत में मिली है। पिछले हफ्ते भर से ये उसी जगह पर आराम करने आ रहे हैं जहां केनाई ने पिछले साल पिल्लों को जन्म दिया था। मुझे लग रहा है कि वो इस बार भी बच्चे यहीं जनेगी। जब भी मुझे लगता है कि इस बार मैं इनकी अगली चाल को समझ लूंगा, वो मुझे गलत साबित कर देते हैं। वो फिर से गायब हैं। उनके कहीं आने जाने पर कई बातों का असर पड़ता है। उनकी सोच को समझ पाना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं उनकी तलाश में लगा रहूंगा। आखिरकार मुझे ये झुंड उस जगह से करीब 5 किलोमीटर दूर मिला जहां मैं सोच रहा था कि ये अपनी मान बनाएंगे। झुंड अभी भी आगे आगे बढ़ा जा रहा है, जबकि कुछ ही दिनों में केनाई बच्चे जनने वाली है। अभी तो अंधेरा हो गया है और उन्हें ढूंढ पाना नामुमकिन है। वो फिर निकल गए। अगली सुबह मैं इस उम्मीद में केनाई के पुराने इलाके तक आया कि शायद वो झुंड वापस आ गया होगा, लेकिन जानते हैं वहां क्या मिला? वहां केनाई का झुंड नहीं था। वहां थे केनाई के दोनों बेटे जो हाल ही में झुंड से अलग हुए थे। दोनों भाई लौट आए थे, लेकिन अब उनके साथ एक मादा भी थी। अब तो बात ही पलट गई थी। क्या ये मादा इन हालात में जानबूझकर इन कुत्तों के इलाके में आई है, या कहीं ऐसा तो नहीं कि केनाई ने यह इलाका अपने बेटों को दे दिया है? अभी मैं यकीन से कुछ नहीं कह सकता, क्योंकि ऐसा बहुत कम ही होता है।
अब ठंड बढ़ने लगी है और जल्दी ही मेरे लिए यहां रहना मुश्किल हो जाएगा। 20 दिनों से मैंने उस झुंड को नहीं देखा है। केनाई ने अब तक बच्चे जन्म भी दिए होंगे। मैं लगातार घूम रहा हूं और हर उस जगह पर जा रहा हूं जहां उनकी मांदें हो सकती हैं। इस चक्कर में मुझे जंगल में तरह तरह के जीव दिखे, लेकिन केनाई नहीं दिखी, न ही उसका झुंड नजर आया। फिर अचानक एक कुहा से भरी सुबह मुझे वो झुंड जंगल के किनारे पर नजर आ गया। लेकिन इनकी मांद कहाँ है? इन घनी झाड़ियों के बीच इस झुंड का पीछा करना बहुत मुश्किल है। और अगले ही दिन सुबह सुबह मुझे पहाड़ी पर एक खास जगह दिखी गई। पहाड़ी के उस पथरीले इलाके में मांद बनाने लायक कई जगह थीं। वहीं चूकी थी। ये जरूर केनाई का ही झुंड है। ये अपनी पुरानी मांद से करीब 12 किलोमीटर दूर आ गए हैं। गर्भवती केनाई के साथ इतनी दूरी तय करना वाकई चौंकाने वाली बात है। उसने आखिरी पलों में अपना इरादा बदल लिया था और उसकी एक वजह भी थी। हैरानी की बात यह थी कि यह झुंड जंगल के किनारे पर एक गांव के काफी करीब आ गया था। शायद इन्हें लगा हो कि इंसानों की मौजूदगी में बाघों का खतरा कम हो जाएगा। बाघों से बचाने के लिए ही ये रणनीति बनाई है।
अगली सुबह जब मुझे वो झुंड नजर आया तो देखा कि वो शिकार पर निकल चुके हैं। लेकिन पता नहीं क्यों आज मुझे अजीब सा डर भी लग रहा था। लग रहा था कि आज बड़ा ही खतरनाक मुकाबला होने वाला है। माचा एक दबंग नर है और वो दोनों के बीच इन दिनों अक्सर झड़प होती रहती है। माहौल तनाव भरा है। झुंड के अंदर इस तरह की बगावत बहुत कम ही नजर आती है। मैंने कई बार केनाई को ऐसे मामलों को हल करते देखा है। मेरी समझ में नहीं आ रहा कि वो इस पारिवारिक कलह को किस तरह से हल करेगी। उसी दिन बाद में केनाई बिकती है कि वो जो कर रही है वो सही है। कई दिनों तक झुंड की चिंता करने के बाद मुझे जो नजारा दिखा वो बड़ा ही दुर्लभ और दिल खुश कर देने वाला। केनाई पिल्लों को दूध पिला रही है। जल्दी ही चूकी भी अपने बच्चों को दूध पिलाती दिख गई। कुल मिलाकर 12 से ज्यादा पिल्ले हैं। ये पल कमाल के हैं। एशियाई कुत्तों के झुंड में बहुत कम ही ऐसा होता है जब दो मादाएं एक साथ बच्चे जने। मैं नहीं जानता कि इन हालात में केनाई क्या कर रही है और चूकी के बच्चों के प्रति उसका क्या रुख है। अफ्रीका के जंगली कुत्तों के झुंड में तो मुखिया मादा अपने से निचले तबके की मादा के बच्चों का अपहरण करके मार डालती है। बहुत कम ही ऐसा होता है जब एक झुंड में मुखिया मादा के साथ निचले तबके की मादा भी बच्चे जने। लेकिन यहां लग रहा है कि केनाई ने चूकी को भी एक मां के रूप में अपना लिया है और वो सारे पिल्लों को बराबर ही मान रही है। इसकी क्या वजह हो सकती है? कहीं तनाव की वजह से तो केनाई ने अपनी बेटी को इतनी छूट नहीं दे दी है, या फिर इस अहम वक्त पर अपना झुंड बड़ा करने की उसकी ये रणनीति है, या कहीं ऐसा तो नहीं है कि नया मुखिया नर इस तनाव भरे मौके का इस्तेमाल अपने फायदे के लिए कर रहा है। लेकिन सवाल है कि क्या केनाई चोटी पर बनी रहेगी? कई हफ्ते बीत चुके हैं और अब पिल्ले गोश्त ही ज्यादा खाते हैं।
इन तेजी से बढ़ते और हमेशा भूखे रहने वाले बच्चों का पेट भरने के लिए बड़ों को काफी मेहनत करनी पड़ती है। उन्हें मांद तक खाना लाने के लिए कहीं ज्यादा गोश्त खाना पड़ता है। शिकार से वापस आने के बाद रिश्ता भी बनता है। इसके अलावा सब अपने जिम्मे के बच्चे का ध्यान रखकर खुद को भी तंदुरुस्त रखते हैं। जंगली कुत्तों के झुंड बनाकर रहने की यह भी एक बड़ी अहम वजह होती है। जाड़े का मौसम खत्म होने को है और दिन में गर्मी होने लगी है। साल के इन दिनों में पहाड़ी की तलहटी का वो इलाका जहां गांव वाले अपने मवेशी चराते हैं वो भी सूख जाता है। गांव वाले अब अपने मवेशियों को चराने के लिए पहाड़ी पर वहीं लाने लगे हैं जहां जंगली कुत्तों की मांदें हैं। लेकिन ये देखकर हैरानी होती है कि ये कुत्ते किस तरह से इस पहाड़ी इलाके में इंसानों की नजरों से बचते हैं। मुझे ये देखकर बहुत खुशी हो रही है कि 5 साल की उम्र में केनाई ने तीसरी बार बच्चे जने हैं। ये जिस झुंड की मुखिया मादा है वैसा झुंड मैंने तो अभी तक नहीं देखा। मैंने पहले कभी किसी झुंड में मुखिया मादा और उसकी बेटी को एक साथ बच्चे जनते नहीं देखा। वैसे इसके कई फायदे भी हैं। कम से कम 12 पिल्ले तो हैं जिनसे इस झुंड की ताकत काफी बढ़ गई है। चतुर केनाई ने अपना ताज भी बखूबी बचाए रखा है। उसकी नासमझी में भी उसकी चतुराई नजर आती है।
रात हुई और मैं चलने को तैयार हुआ। तभी एक अनहोनी हो गई। अचानक ही जंगल में आग लग गई थी। आग तेजी से इनकी मांदों की ओर बढ़ी आ रही थी। गांव के कुछ लोगों ने सूखी झाड़ियों में आग लगा दी थी ताकि वहां नई घास उग सके। वो आग पिल्लों के लिए बहुत खतरनाक हो सकती है। यहां घना अंधेरा है और मैं कुछ कर भी नहीं सकता। बस यही दुआ कर सकता हूं कि जब आग करीब आए तो बच्चों के पास कुछ बड़े भी हों। लेकिन एक बात तो तय है, कल सुबह की पहली किरण के साथ मैं यहां लौट आऊंगा। लेकिन क्या कल सुबह मुझे केनाई का ये झुंड यहां नजर आएगा? ये तो भोर का उजाला ही बताएगा।